पेंशन फॉर्मूला ऐसे कैलकुलेट होती है EPS पेंशन। देखें कितनी सैलरी पर कितनी मिलेगी पेंशन। EPS पंचानवे पेंशन फॉर्मूला। कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme के तहत संगठित क्षेत्र के हर कर्मचारी को EPFO द्वारा पेंशन दी जाती है। इस योजना की शुरुआत केंद्र सरकार ने उन्नीस सौ पंचानवे में की थी। इसका उद्देश्य संगठित क्षेत्र के कर्मचारियों के भविष्य को सुरक्षित करना और उन्हें सामाजिक सुरक्षा का लाभ देना है। EPFO में रजिस्टर होने के बाद कर्मचारी अपने आप EPS पेंशन, पेंशन फंड योजना से जुड़ जाता है। EPS पंचानवे पेंशन फॉर्मूला। कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme, EPFO द्वारा संचालित की जाती है। इसके तहत कर्मचारी को अट्ठावन साल की उम्र के बाद पेंशन दी जाती है। पेंशन पाने के लिए नियोक्ता और कर्मचारी को वेतन का 12% EPF में योगदान करना होता है, जिसमें से 8.33% EPS पेंशन, पेंशन फंड में जाता है। बेनिफिट्स ऑफ EPS पंचानवे pension scheme. EPS pension, pension fund Bharat सरकार की योजना है। यह रिटर्न की गारंटी देती है। जिन कर्मचारियों का वेतन और दा पंद्रह हजार रुपये या उससे कम है, उन्हें इसमें रजिस्टर होना होता है। 50 साल की उम्र पूरी करने के बाद आप EPS से पैसे निकाल सकते हैं। लाभार्थी की मृत्यु के बाद EPF में पेंशन पत्नी और फिर बच्चों को दी जाती है। इसमें किसी भी व्यक्ति को न्यूनतम एक हजार रुपये मासिक पेंशन मिलती है। EPS पंचानवे पेंशन फॉर्मूला। EPS में पेंशन गणना का फॉर्मूला औसत वेतन रोजगार की अवधि बटा सत्तर। औसत वेतन का मतलब पिछले बारह महीनों में लिया गया मूल वेतन प्लस डीए है। न्यूनतम नौ हजार रुपये EPS पेंशन की मांग। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO की EPS पेंशन, पेंशन फंड के तहत आने वाले पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन नौ हजार रुपये प्रति माह करने के अलावा महंगाई भत्ता यानी डीए देने की मांग की जा रही है। कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme, पचानवे राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी इस मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन करने की तैयारी कर रही है। EPS pension fund hike demand. अब EPS पेंशन, पेंशन फंड के तहत आने वाले लोगों की पेंशन बढ़ाकर नौ हजार रुपये प्रति माह करने की मांग की जा रही है। इसके साथ ही महंगाई भत्ता देने, बिना किसी भेदभाव के कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme, पेंशन भोगियों को उच्च पेंशन का विकल्प देने और उनके जीवन साथी को मुफ्त चिकित्सा सुविधा देने की भी मांग की जा रही है।
ईपीएस पेंशन पेंशन फंड राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने बताया है कि जीवन भर पेंशन फंड में पैसा जमा करने के बाद आज पेंशन भोगियों को औसतन एक हजार एक सौ इकहत्तर रुपये ही पेंशन मिलती है। यह पर्याप्त नहीं है। लेकिन अगर कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme में उन्हें नौ हजार रुपये और महंगाई भत्ता मिले तो वे सम्मान के साथ जीवन यापन कर सकते हैं। एम्प्लॉय PensionScheme में ऐसे जमा होता है फंड। आपको बता दें कि कर्मचारी पेंशन योजना के तहत आने वाले कर्मचारियों के मूल वेतन का बारह फीसदी हिस्सा पचानवे भविष्य निधि में जाता है। वहीं नियोक्ता के बारह फीसदी हिस्से में से आठ दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सा ईपीएस पेंशन पेंशन फंड में जाता है। इसके अलावा सरकार भी पेंशन फंड में एक दशमलव एक छह फीसदी का योगदान देती है। कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय PensionScheme में पेंशन राशि में बढ़ोतरी को लेकर जल्द ही अंतिम फैसला हो सकता है। दा में चार परसेंट बढ़ोतरी की घोषणा, एक करोड़ कर्मचारी और पेंशनर्स की चमकी किस्मत। दा में चार परसेंट बढ़ोतरी की घोषणा केंद्र सरकार की ओर से सभी सरकारी कर्मचारियों और पेंशन धारकों के लिए एक बड़ा तोहफा पेश किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मोदी सरकार ने महंगाई भत्ते और महंगाई राहत में चार परसेंट की बढ़ोतरी का ऐलान किया है। यह बढ़ोतरी एक जुलाई 2024 से लागू हो गई है और इस फैसले से करीब 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों और अड़सठ लाख पेंशन भोगियों को फायदा मिलने वाला है। दा में चार परसेंट बढ़ोतरी की घोषणा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महंगाई भत्ता या दा सरकारी कर्मचारियों को दिया जाने वाला एक अतिरिक्त प्रकार का भत्ता है। इसका मुख्य उद्देश्य महंगाई के कारण कर्मचारियों की आय में होने वाली कमी की भरपाई करना है। दा की गणना कर्मचारियों के मूल वेतन के प्रतिशत के आधार पर की जाती है। दा में चार परसेंट बढ़ोतरी की घोषणा। कर्मचारियों के लिए दा में चार परसेंट बढ़ोतरी की घोषणा एक जुलाई 2024 से लागू हो गई है। दा में बढ़ोतरी का न केवल कर्मचारियों पर बल्कि पूरी अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, जैसे बाजार में मांग बढ़ती है, उत्पादन और बिक्री बढ़ती है, रोजगार के नए अवसर बढ़ते हैं, सरकारी कर संग्रह बढ़ता है, अर्थव्यवस्था की समग्र विकास दर में सुधार होता है। डियरनेस अलाउंस बढ़ोतरी के महत्वपूर्ण बिंदु। फिलहाल दा में चार परसेंट की बढ़ोतरी की गई है।
पहले डीए की दर 46 परसेंट थी और वर्तमान में यह 50 परसेंट हो गई है। इसके जरिए करीब 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को लाभ मिलता है। इसके साथ ही अड़सठ लाख पेंशन धारकों को भी लाभ मिलता है। इससे कर्मचारियों का वेतन 720 रुपये से बढ़कर चौंतीस हजार रुपये हो जाएगा। द हाइक का इतिहास। डीए की शुरुआत 1944 में हुई थी। 1960 में डीए की गणना के लिए आईसीपीआई का इस्तेमाल शुरू किया गया था। 1996 में पांचवें वेतन आयोग के तहत डीए सत्तानवे परसेंट पर पहुंच गया था। 2006 में छहवें वेतन आयोग के लागू होने के बाद डीए 125 परसेंट पर पहुंच गया था। 2016 में सातवें वेतन आयोग के लागू होने के बाद डीए की गणना का नया फॉर्मूला लागू किया गया था। इस महीने दूसरी छमाही के लिए दा में बढ़ोतरी होगी। इस महीने केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी आने वाली है। सरकार इस महीने महंगाई भत्ते डीए में बढ़ोतरी का ऐलान करने जा रही है, जिससे कर्मचारियों को काफी राहत मिलेगी। महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के साथ ही कर्मचारियों की सैलरी में भी बढ़ोतरी होगी। दरअसल हर साल जुलाई से सितंबर के बीच केंद्र सरकार के अधीन काम करने वाले कर्मचारी डीए बढ़ोतरी का इंतजार करते हैं। डीए में यह बढ़ोतरी सभी कर्मचारियों की सैलरी में होती है। डियरनेस अलाउंस बढ़ोतरी का ऐलान कब होगा? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जनवरी से जून 2024 तक के एक पाई आईडब्ल्यू इंडेक्स के आंकड़ों के आधार पर यह तय हुआ है कि कर्मचारियों को जुलाई 2024 से 3 परसेंट की बढ़ोतरी के साथ डीए मिलेगा, जो कि जून एक पाई इंडेक्स में 1.5 अंकों की बढ़ोतरी के बाद है। जानकारी के मुताबिक सरकार महंगाई भत्ते डीए में 3 परसेंट की बढ़ोतरी कर सकती है, जिसके बाद यह तिरपन परसेंट हो जाएगा। 25 सितंबर को होने वाली कैबिनेट बैठक के एजेंडे में इसे शामिल किया गया है। ऐसे में पचास हजार रुपये मासिक वेतन पाने वाले कर्मचारी के वेतन में एक हजार पाँच सौ रुपये की बढ़ोतरी होगी।